Hello friends, once again welcome back to your own YouTube channel Learning Need. और लगभग सभी शिक्षक भर्ती परीक्षा में एक सब्जेक्ट आता है cdp यानी बाल विकास एवं मनोविज्ञान। उसकी क्लास आज यहाँ पे हम देखने वाले हैं, पूरे थर्टी क्वेश्चन के सेट देखेंगे। मैं बता दूँ ये क्लास आपकी शाम की पाँच बजे चलती है, जो कि है स्पेशली CTET और MPTET class, जिसमें हम पेडागॉजी के क्वेश्चन लगभग सभी सब्जेक्ट के डे वाइज देखते हैं और आज जो है हम cdp देखने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करेंगे सेशन। सभी को गुड इवनिंग। रिप्लाई करना स्टार्ट करिए लाइव चैट में। अच्छा, चैनल पे न्यू हैं अगर आप तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बाद में वरना आप भूल जाते हैं। चलिए स्टार्ट करेंगे। तो पहले क्वेश्चन आज का है, अधिगम की गति निर्भर करती है किस पर? सीखने वाले की रुचि पर, जिज्ञासा पर, सीखने वाले की प्रेरणा पर या इनमें से सभी पर। तो देखिए अधिगम हम कोई भी चीज़ कैसे सीख लेते हैं, कितने जल्दी सीख लेते हैं, ये रुचि पर भी डिपेंड करता है। हमें अगर उसमें इंटरेस्ट होगा हम जल्दी सीख लेंगे, जिज्ञासा पर भी और सीखने वाले की प्रेरणा पर भी। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे बिल्कुल सही जाता है, इनमें से सभी पर। अधिगम की अंतिम अवस्था में सीखने की गति होती है कैसी? तेज, धीमी, अति तीव्र या निश्चित नहीं है। अंतिम अवस्था की बात हो रही है, जब भी हम कोई चीज़ सीखते हैं, सीख रहे हैं, अधिगम कर रहे हैं, उसमें लास्ट में, लास्ट स्टेज पे, तो अंतिम अवस्था में सीखने की गति काफ़ी धीमी हो जाती है। ऑलमोस्ट तो चीज़ें बनने ही लगती हैं, बस वो फिनिशिंग चलता रहता है, तो यहाँ पे धीमी हो जाती है गति। बुद्धि के सिद्धांत हैं क्या? द्वितत्व सिद्धांत, असत्तात्मक सिद्धांत, क्रमिक महत्व का सिद्धांत या फिर ये सभी। तो बिल्कुल इसके लिए सही उत्तर होता है आपका ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी। किशोरों के शारीरिक विकास के लिए आयोजन करना चाहिए कैसा? विभिन्न प्रकार के शारीरिक व्यायाम, संवेगों का दमन, पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाएं या उनकी मांगों की पूर्ति। शारीरिक विकास की बात हो रही है किशोरों की, तो शारीरिक विकास तभी होगा जब विभिन्न प्रकार के शारीरिक व्यायाम कराए जाएंगे। तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही जाता है। किशोरावस्था का प्रारंभ माना जाता है पंद्रह वर्ष की आयु से, तेरह वर्ष की आयु से, अठारह वर्ष की आयु से या फिर सत्रह वर्ष की आयु से। और इसमें तो खैर कोई डाउट ही नहीं है, तेरह वर्ष की आयु से जो है किशोरावस्था का प्रारंभ माना जाता है। अधिगम का सिद्धांत आधारित है, अधिगम के सिद्धांत किस चीज़ पे आधारित है ये बताना है। जियो और जीने दो, करो या मरो, प्रयत्न और भूल, इनमें से कोई नहीं। तो बिल्कुल यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी, प्रयत्न और भूल का सिद्धांत होता है ना आपका अधिगम सिद्धांत में एक, तो ये इसका सही आंसर हो जाता है। बालक के व्यक्तित्व को किस प्रकार का अधिगम अधिक प्रभावित करता है? प्रयत्न एवं त्रुटि अधिगम, अनुकरण अधिगम, अंतर्दृष्टिपूर्ण अधिगम या अनुदेशनात्मक अधिगम।
तो सबसे अधिक प्रभावित करने वाला जो यहाँ पे अधिगम होता है बालक के परिप्रेक्ष्य में, तो ऑप्शन नंबर बी सही जाता है, अनुकरण अधिगम। नेक्स्ट देखेंगे, व्यक्तित्व व्यक्तिगत लिखा है, व्यक्तिगत विभिन्नताओं से संबंधित निम्न में से कौन सा कथन सही है? यानी कि व्यक्तिगत विभिन्नताओं से रिलेटेड आपको पॉजिटिव वाला ऑप्शन चूज करना है। यदि विद्यार्थियों का बुद्धि स्तर समान है तब भी उपलब्धि में विभिन्नता हो सकती है। सभी बालकों में कुछ भी समानता नहीं होती। व्यक्तिगत विभिन्नताओं के वक्र खींचकर दिखाने पर वह एक दिशा की ओर झुक जाता है। व्यक्तिगत विभिन्नताएं वंशक्रम के कारण होती हैं। तो जो सही कथन है वो हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर ए इसमें से कि यदि विद्यार्थियों का बुद्धि स्तर समान भी है, मान लीजिए आईक्यू लेवल सेम भी है, तब भी उनकी उपलब्धि में विभिन्नता हो सकती है। यानी कहीं ना कहीं किसी न किसी चीज़ को लेकर विभिन्नता आएगी ही आएगी, आती है, और यही चीज़ जो है व्यक्तिगत विभिन्नता कहलाती है। निम्न में से कौन सी समस्या क्रियात्मक अनुसंधान के लिए उपयुक्त नहीं है? हिंदी में पाँचवीं कक्षा के विद्यार्थियों के लेख में सुधार, सातवीं कक्षा के विद्यार्थियों के व्यवहार पर लिखित प्रशंसा और मौखिक प्रशंसा के प्रभाव का तुलनात्मक अध्ययन, परंपरागत विधि के ऊपर Computer सहायतित अनुदेशन का प्रभाव, या भूगोल के अधिगम में एटलस और ग्लोब का प्रयोग। क्वेश्चन क्या बोला है? जो उपयुक्त नहीं है समस्या क्रियात्मक अनुसंधान के लिए। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाता है वो हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर सी, परंपरागत विधि के ऊपर Computer सहायतित अनुदेशन का प्रभाव, ये उपयुक्त नहीं है। हिंदी में पांचवी कक्षा के विद्यार्थियों के लेख में सुधार करना बिल्कुल ठीक है। सातवीं कक्षा के विद्यार्थियों को उनके व्यवहार पर लिखित प्रशंसा, मौखिक प्रशंसा के प्रभाव का तुलनात्मक अध्ययन, ये भी सही है। और ग्लोब और वगैरह के यूज़ तो खैर भूगोल में ठीक ही है। नेक्स्ट देख लेंगे, बालकों का मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार 2009 में निम्न में से किस पर ध्यान नहीं दिया गया है? अध्यापकों को प्रशिक्षण की सुविधा प्रदान करना, घुमंतु बालकों के प्रवेश को सुनिश्चित करना, एकेडमिक कैलेंडर को निर्धारित करना, चौदह वर्ष के पश्चात की शिक्षा। बहुत ही फेमस प्रश्न है ये एक। तो सही आंसर हो जाता है यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी, चौदह वर्ष के पश्चात की शिक्षा। इसका कोई भी जिक्र जो है इसमें नहीं किया गया है। निम्न में से कौन सा शोध का चरण शोध को क्रियात्मक अनुसंधान बनाता है? उपकल्पनाओं का निर्माण, प्रोग्राम का क्रियान्वयन एवं अंतिम मूल्यांकन, सामान्यीकरण, शोध आकल्प का अपरिवर्तन या कठोर होना।
और बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, प्रोग्राम का क्रियान्वयन और अंतिम मूल्यांकन, ये सही आंसर हो जाता है। अभियोग्यता वर्तमान दशा है जो व्यक्ति की भविष्य की क्षमताओं की ओर संकेत करती है, ये परिभाषा किसने दी है? बिंघम महोदय ने, जेम्स ड्रेवर ने, ट्रैक्सलर ने, वॉरेन ने। तो चलिए देख लेते हैं क्या हो जाता है इसके लिए सही उत्तर। ऑप्शन नंबर सी सही होता है, ट्रैक्सलर ने। बालक के सामाजिक विकास में सबसे महत्वपूर्ण कारक कौन सा है? जाति भेद, अनुवांशिकता, वातावरण, अनुवांशिकता एवं वातावरण दोनों। सामाजिक विकास की जहाँ बात हो रही है देखिए तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी आ जाता है, वातावरण सबसे महत्वपूर्ण कारक हो जाता है। बुद्धिलब्धि के लिए विशिष्ट श्रेय किस मनोवैज्ञानिक को जाता है? सिगमंड फ्रायड, मैकडूगल, कोहलर या स्टर्न? तो बिल्कुल स्टर्न को जाता है, ऑप्शन नंबर डी। बुद्धिलब्धि का जब भी नाम आता है इनका नाम उस साथ में जुड़ा होता है। बाल्यावस्था की प्रमुख विशेषता नहीं है क्या? प्रबल जिज्ञासा प्रवृत्ति, अनुकरण की प्रवृत्ति, अंतर्मुखी व्यक्तित्व, संचय की प्रवृत्ति। तो यहाँ पे अंतर्मुखी व्यक्तित्व जो है ये बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है। प्रबल जिज्ञासा, जिज्ञासा बहुत होती है, अनुकरण करते हैं, है ना, बच्चे जो है इमिटेट करने की कोशिश करते हैं, जो भी चीज़ें देखते हैं उनको पसंद आती है तो, और संचय की प्रवृत्ति जो है इस अवस्था में होती है। संवेगात्मक विकास में किस अवस्था में तीव्र परिवर्तन होता है? शिशु अवस्था, युवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था। चलिए देख लेते हैं इसका जो करेक्ट आंसर होता है वो क्या होता है। आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाता है, किशोरावस्था। नेक्स्ट देख लेंगे। बालक का शारीरिक, मानसिक, सामाजिक और संवेगात्मक विकास किस अवस्था में पूर्णता को प्राप्त होता है? शैशवावस्था, युवावस्था, बाल्यावस्था या किशोरावस्था। ये एक्चुअली एक कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन है क्योंकि इसका अलग-अलग जगह पे अलग-अलग आंसर आपको देखने को मिल सकता है। ये दोनों में से किशोरावस्था बेसिकली, लेकिन यहाँ पे पूर्णता को प्राप्त करने की बात हुई यानी कंप्लीट हो जाने की बात करी, तो अगर बात करते हैं किशोरावस्था के लास्ट स्टेज तक की, जो लास्ट के ईयर्स होते हैं उस टाइम पे काफ़ी हद तक जो ये चीज़ें पूर्ण हो जाती हैं, ठीक है। लेकिन क्योंकि यहाँ सामाजिकता की भी बात है, संवेगात्मक हर तरह की बात है, तो इस वजह से इसका युवावस्था जो है करेक्ट आंसर हो सकता है। तो कुछ जगह पे आपको ये आंसर भी देखने को मिल सकता है। खैर आप कमेंट करके बताइए आपके हिसाब से ये क्या होना चाहिए। नेक्स्ट देख लेंगे। स्किनर ने कितने प्रकार के उप पुनर्बलन का प्रयोग किया है? तीन प्रकार के, चार प्रकार के, छह प्रकार के, दो प्रकार के। उप पुनर्बलन, तो उत्तर सही होता है ऑप्शन नंबर बी, चार प्रकार के। नेक्स्ट देख लेंगे। कोहलर का अधिगम सिद्धांत निम्नलिखित नाम से जाना जाता है। पुनर्बलन का सिद्धांत, प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत, अंतर्दृष्टि का सिद्धांत, उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत।
और उत्तर सही होता है अंतर्दृष्टि का सिद्धांत। नेक्स्ट देख लेंगे। अधिगम को प्रभावित करने वाले घटक हैं उचित वातावरण, प्रेरणा, परिपक्वता, इनमें से सभी। ओके, लाइक ज़रूर कर दीजिएगा प्लीज़ वीडियो को। आप लोग लाइक करते हैं तो मोटिवेशन मिलता है और इसका जो सही आंसर होता है वो होता है आपका ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी बिल्कुल सही उत्तर, जितने भी लोगों ने डी गेस किया था। अधिगम तब तक संभव नहीं है जब तक कि व्यक्ति शारीरिक तथा मानसिक रूप से क्या नहीं हो, तत्पर नहीं हो, परिपक्व नहीं हो, सूझबूझ वाला नहीं हो, या इनमें से सभी ऑप्शन आ सकते हैं। तो यहाँ पे सही आंसर होता है आपका ऑप्शन नंबर बी, परिपक्व नहीं हो। जब तक व्यक्ति शारीरिक या मानसिक रूप से परिपक्व ही नहीं है तब तक, अब जैसे मान मान लीजिए आप एक छः महीने के, तीन महीने के बच्चे को ए बी सी डी लिखना सिखाएंगे, बोलना सिखाएंगे, वो सीख पाएगा? और जब उस उसके शारीरिक मतलब शरीर से वो तभी उस लायक बना ही नहीं है, मानसिक विकास अभी उसका उतना हुआ ही नहीं है, तो आप उसे नहीं सिखा सकते हैं। तो ये जब तक परिपक्वता स्टेज के हिसाब से, एज के हिसाब से जो चीज़ सीखनी होती है उससे सीखने लायक नहीं आ जाती है तब तक सब पॉसिबल नहीं है अधिगम। संवेगात्मक जीवन में स्थानांतरण का नियम एक वास्तविक तथ्य है, ये कथन किसका है? स्काउट, स्टाउट का, झा का, मैलोन का, ब्लेयर का। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल सही जाता है, अगर सी गेस किया था तो सही था। निम्न में से कौन सा कारक किशोरावस्था में बालक के विकास को प्रभावित करता है? खान पान, वंशानुक्रम, नियमित दिनचर्या, ये सभी किशोरावस्था की बात हो रही है, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे जो सही आंसर होता है ऑप्शन नंबर डी हो जाता है। ये सभी चीज़ें बालक के विकास को प्रभावित करती हैं। खान पान भी इस स्टेज पे बहुत ज़्यादा इसका ध्यान देना ज़रूरी हो जाता है क्योंकि बहुत तरह विकास के किस काल को अत्यधिक दबाव और तनाव का काल कहा गया है? किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था, मध्यावस्था या वृद्धावस्था? और यहाँ पे सही उत्तर सबको पता ही है, किशोरावस्था, अत्यधिक दबाव और तनाव का काल। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभिवृद्धि संप्रत्यय है संज्ञानपरक, क्रियापरक, संवेगात्मक, ये सभी। तो यहाँ पे सही उत्तर होगा ये सभी। नेक्स्ट देख लेते हैं, साहचर्य के नियम हैं क्या? समानता का नियम, वैषम्य का नियम, समीपता का नियम या फिर ये सभी। बिल्कुल इसके लिए भी उत्तर होता है आपका ऑप्शन नंबर डी, ये सभी। मनोवैज्ञानिकों के अनुसार बुद्धि क्या है? सीखने की क्षमता है, अमूर्त चिंतन की योग्यता है, दो या तो ए है या तो बी है, मतलब कि आप फिक्स नहीं है, डिसाइडेड नहीं है, कर डिसाइड नहीं कर पाए हैं आई मीन, या फिर ये दोनों हैं।
तो बुद्धि देखिए सीखने की क्षमता भी है और अमूर्त चिंतन की योग्यता भी है ना। सबने अलग अलग जो है इसकी परिभाषा दी है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाता है। तो हमारा ये छोटा सा सेशन मुझे पूरी उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा। So thanks for watching, keep studying and bye bye.